राजौरी मुठभेड़ में कैप्टन शहीद, सेना के तीन जवान घायल। राजौरी मुठभेड़ से एक बुरी खबर सामने आ रही है। बुधवार सुबह से चल रही मुठभेड़ में एक सेना के कैप्टन शहीद हो गए, वहीं तीन जवान भी गोलीबारी में घायल हो गए हैं। इन सभी को इलाज के लिए सैन्य अस्पताल ले जाया गया। जम्मू संभाग के राजौरी जिले के राजौरी के बाजीमाल इलाके में इस समय सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच मुठभेड़ चल रही है। पहले इस मुठभेड़ में दो आतंकियों के होने की खबर थी, लेकिन अब यहाँ पांच से अधिक आतंकी होने का अंदेशा है। इससे पहले इसी मुठभेड़ में भारतीय सेना ने एक आतंकी मार गिराया था। भारतीय सेना की राष्ट्रीय राइफल, जम्मू कश्मीर पुलिस और केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल ने बाजीमाल में पूरे इलाके घेर रखा है। फिलहाल दोनों तरफ से गोलीबारी जारी है। राजौरी के कालाकोट इलाके में चल रही इस मुठभेड़ में शहीद हुए कैप्टन तिरसठ राष्ट्रीय राइफल से है। कैप्टन का शरीर वापस लाने के लिए जब नो पैरा स्पेशल फोर्स की टीम जब आगे बढ़ी तो आतंकियों ने गोलियों की बौछार कर दी। इसमें तीन जवान बहुत गंभीर रूप से घायल हो गए। इसमें से एक जवान घायल हुआ है, लेकिन वह सुरक्षित बताया जा रहा है।